क्या तमिल लाडू में बनेगी बीजेपी की सरकार? प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी पिछले कई महीनों से चुनावी प्रचार प्रसार में लगे हैं जाओ उन्होंने खुल कर कहा कि मैं उद्यनिदी स्टैलिन को चुनोती देता हूँ कि वो पहले अपनी मा को मंदर जाने से रोक कर दिखाए ये तमिल लाडू के मुख्य मंत्री M.K. स्टैलिन के बेटे उद्यनिदी स्टैलिन को जवाब था उद्यनिदी स्टैलिन मुसलसल सनातर्न धर्म के खिलाव बयान देते आए हैं मौजोदा सबे में तमिल लाडू के अंदर के अन्नमलाई ने खुदी भाजपा का मोर्चा समाला हुआ है दैनिक भासकर के एक रिपोर्ट के मुताबिक के अन्नमलाई तमिल लाडू में बीजेपी का सबसे बड़ा चेहरा है वे हिंदुत्व पर मुखरता से बोलते हैं प्रदेश में सत्ता समाल रही डियेम के लीडर्शेप पर सीधे हमला बोला जाता है के अन्नमलाई के द्वारा इसके पीछे वाजिब वज़ा भी है के अन्नमलाई कोयम बटूर से चुनाव लड़ रहे हैं यहां 88 प्रतीशत हिंदु अबादी है बीजेपी को तमिलाडू बे जिन सीटों पर जीत के सबसे ज्यादा उमीद है कोयम बटूर उन में से एक है कोयम बटूर और अन्नमलाई बीजेपी के लिए कितने एहम है यह इससे पता चलता है कि पिछले 23 दिनों में प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी यहां दो बार रैली कर चुके है प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी ने दसप्रेल को ही रैली में कहा था कि DMK के एक बड़े नेता से हमारा युवा नेता के अन्नमलाई के बारे में पूछा गया तो उन्होंने एंकार में कहा कि कौन है वो ये एंकार तमिलाडू के महान कल्चर के खिलाफ है ये फैमिली पॉलिटिक्स करने वाले लोग हर युवा को आगे बढ़ने से रोखते हैं तमिलाडू के कोंगू रीजन में आने वाली कोयमबटूर सीट AIA DMK का गड़ है इस बाद DMK ने भी यहां कैंडिडेट उतारा है पहले DMK की सयोगी पार्टी CPI यहां से कैंडिडेट उतारती थी तीनों ही पार्टिया कोयमबटूर से जीत का दावा कर रही है हलांकि PM की रैलियो और अनमलाई की पॉपुलारिटी के बावजूद BJP के लिए यहां जीत मुश्किल नजर आ रही है बगर गौड तलब है कि कोयमबटूर में बड़ी संख्या में नौर्थ इंडियन्स रहते है इनके वोट BJP को मिलने की पूरी उमीद है पिछले विदानसभा चुनाव में कोयमबटूर की एक सीट BJP जीत चुकी है कोयमबटूर जीतने का असर पूरे कोंगू रीजिन में होगा इस रीजिन में लोकसभा की 9 सीटे आती है बविश्य में इन सीटों पर भी BJP के बढ़ने की गुंजाईश रहेगी BJP तमिलनाडू के साउथ रीजिन में भी बढ़ रही है ऐसे में कोयमबटूर जीती तो कारेकरता में कॉन्विडेंस बढ़ेगा कोयमबटूर में एक अंग्रेजी अकबार के सीनेर एडिटर के अनुसार पियमोदी का रोडशो इसले करवाया गया क्योंकि यहां से हिंदुत्व की राजनीती को धार दी जा सकती है मेरा हेलपर भी आयोध्या गया था अब हो सकता है कि वो भी BJP को ही वोट दे आम लोगों के बीच राममंदिर का भी थोड़ा थोड़ा असर दिख रहा है मेरी सुसाइटी में ही मैंने लोगों को राममंदिर के बारे में बात करते सुना वे कहते हैं कि कोयम बटूर पहले लेफ्ट का गर था यहां बड़ी संख्या में कपड़ा मिले है इनमें हजारों मजदूर काम करते हैं इनकी एक यूनियन भी है इनकी बड़ूलत लेफ्ट के कंडिडेट यहां जीतते रहे हैं लेफ्ट के बाद जैललिता के राज में इस रीजन में AIA-DMK ने पकड़ बनाना शुरू कर दिया था 2011 के बाद से इस पार्टी काफी मजबूत हो गई है AIA-DMK यहां कितनी मजबूत है इसका अंदाजा पिछले विदानसभा चुनाव के नतीजे से लगाया जा सकता है इस चुनाव में पार्टी ने 10 में से 9 सीटे जीती थी एक सीट बीजेपी ने जीती थी तब वो AIA-DMK के साथ अलाइन्स में थी और अब देखना यह है कि 2024 के चुनावी रण में